पिछले महीने 17 अक्टूबर को intel का 14 जनरेशन जो है लॉन्च होता है मार्केट के अंदर। तो मैं सोचा उसी टाइम वीडियो बनाऊं, बट मेरे को लगा कि इस पे थोड़ा सा रेट्स आने देते हैं, सारी चीज़ें क्लियर हो जाने देते हैं, फिर एक बार वीडियो बनाते हैं। तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे intel के 14 जनरेशन के बारे में। हम देखेंगे इसमें इसमें इसका प्राइसिंग, हमें कहाँ से इसको खरीदनी चाहिए और क्या रियली आपको 13 से, अगर मैं थर्टीन में है अगर, तो 14 में स्विच करना चाहिए या नहीं, ये क्या सही रहेगा, ये अफोर्डेबल रहेगा। तो ये सारी चीज़ें इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलो वीडियो हम शुरू करते हैं। वो सोच रहे होंगे intel का 14 जनरेशन जब आएगा तो 13 या 12 के प्राइस के अंदर ड्रॉप देखने को मिलेगा। अगर आप intel के 14 जनरेशन को बाय करना चाहते हैं तो आपके लिए सुटेबल है या नहीं। आपको बता दूं कि 14 जनरेशन जो है intel का, वो 13 जनरेशन का रिफ्रेश है, रिफ्रेश वर्जन आप कह सकते हैं। हम देखेंगे इस वीडियो में intel के i5, i7 और i9 तीनों प्रोसेसर के बारे में डिस्कस करेंगे, देखेंगे कि ये प्रोसेसर आपके लिए बेटर है या नहीं है। सबसे पहले हम बात करेंगे intel के i5 14 generation 600K के बारे में। इसके अंदर आपको 14 कोर और 20 थ्रेड देखने को मिल जाते हैं। 5.30 गीगाहर्ट्ज का बूस्ट फ्रीक्वेंसी है और बेस फ्रीक्वेंसी की बात करें तो 4 गीगाहर्ट्ज है। मैक्सिमम मेमोरी सपोर्ट 192 GB है, तो काफी हाई है ये। प्राइसिंग की बात करें तो आप तीन चार जगह से इसको रिसर्च कर लेना, देख लेना, समझ लेना, तब लेना। इकतीस हज़ार अभी ये मिनिमम रेट है, मैंने दो तीन वेबसाइट पे देख रखे हैं। अगर इससे भी कम आपको मिल जाते हैं मार्केट के अंदर तो I will preferred कि आप मार्केट से ही लो, क्योंकि ऑनलाइन वाले में मेरे को भी थोड़ा सा ट्रस्ट नहीं होता, क्योंकि थर्टी वन थाउजेंड काफ़ी बड़ा अमाउंट होता है। इससे पहले कि हम आई सेवन के फोर्टीन जनरेशन के बारे में बात करने के लिए आगे बढ़ें, हम आपको बता दें कि थर्टीन जनरेशन जो है और फोर्टीन जनरेशन जो है, दोनों के बीच में परफॉर्मेंस का जो परसेंटेज है, दोनों के बीच में परफॉर्मेंस जो इंक्रीज हुआ है वो तीन से चार परसेंट का हुआ है। तो इससे भी आप जज कर सकते हो कि क्या आप अगर 12 या 13 जनरेशन में हो तो क्या सही रहेगा स्विच करना टू फोर्टीन के अंदर। सिर्फ तीन से चार परसेंट के परफॉर्मेंस का बूस्ट आपको मिलते मिलता है। अगर आप सोच रहे हो कि ट्वेल्थ या थर्टीन जनरेशन का प्राइस ड्रॉप होगा फोर्टीन के आने की वजह से, तो मेरे को नहीं लगता ऐसा कुछ है, क्योंकि परफॉर्मेंस में मैंने आपको बताया कि तीन से चार परसेंट का अंतर है, तो प्राइस कहीं ना कहीं वही रहने वाला है। अब आगे बढ़ते हैं intel के I seven fourteen generation seven hundred K के अंदर। इसके अंदर आपको बीस कोर और अट्ठाईस थ्रेड देखने को मिल जाते हैं, जिसमें कि बूस्ट फ्रीक्वेंसी जो है 5.6 गीगाहर्ट्ज का है और बेस फ्रीक्वेंसी 3.6 गीगाहर्ट्ज का है। प्राइस की बात करें तो आई फाइव के कंपेयर में ये सात हज़ार महंगा है थोड़ा सा, मतलब अड़तीस हज़ार तक आपको मार्केट में मिल जाएंगे, और भी कम मिल सकते हैं, बट थोड़ा सा आपको आर एन डी करना पड़ेगा, घूमना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। अब हम बात करेंगे I nine के फोर्टीन जनरेशन नाइन हंड्रेड के के बारे में। इस प्रोसेसर के अंदर आपको 24 कोर और 32 थ्रेड देखने को मिल जाते हैं और 6 गीगाहर्ट्ज की बूस्ट फ्रीक्वेंसी है, बट बेस फ्रीक्वेंसी की बात करें तो थोड़ा सा कम हो जाता है, 2.4 गीगाहर्ट्ज का हो जाता है। मेमोरी सपोर्ट 192 जीबी तक है, जो कि सब में कहीं ना कहीं अवेलेबल है। और प्राइस की बात करें तो ये संतावन हज़ार अंठावन हज़ार तक आपको पड़ेगा, मतलब कहीं ना कहीं पुराने और जो अड़तीस हज़ार पड़ रहे थे उससे करीब आपको उन्नीस हज़ार बीस हज़ार एक्स्ट्रा पड़ रहा है। तो मैं आपको बता दूं कि स्विच करने से पहले एक चीज़ देखना कि अगर फोर्टीन जनरेशन में स्विच करने की बात है, जहाँ अगर अभी आप ट्वेल्थ या थर्टीन जनरेशन के अंदर हो, तो मैं आपको बता दूं कि दोनों थर्टीन जनरेशन और फोर्टीन जनरेशन के बीच में जो है परफॉर्मेंस जो है बूस्ट हुआ है वो तीन से चार परसेंट हुआ है। तो मेरे हिसाब से स्विच करना अभी सही नहीं रहेगा।
अगर आने वाला जो जनरेशन है intel का, उसमें आप देख सकते हो इस चीज़ को। तीन से चार परसेंट के लिए स्विच करना, उतना पैसा खर्च करना मेरे हिसाब से वो सही नहीं है। तो अगर आप अभी थर्टीन जनरेशन ट्वेल्व जनरेशन में हो तो आप स्टे करो, अगर फिर भी बजट है तो आप स्विच कर सकते हो, क्योंकि इससे थोड़ा सा परफॉर्मेंस बूस्ट हो जाता है, वीडियो रेंडर करने में या गेमिंग में काफ़ी सहूलियत हो जाता है, तो आप कर सकते हो चाहो तो। बट मेरे हिसाब से अभी बजट टाइट है तो आप नहीं करो, क्योंकि परफॉर्मेंस में उतना ज़्यादा बूस्ट देखने को नहीं मिल रहा है। अब बात आती है कि हम इसे खरीदे कहाँ से। ऑनलाइन खरीदना देख लो, अगर ऑनलाइन में प्राइस आपको कम दिख रहा है, डिस्काउंट मिल जा रहा है, तो वहाँ से भी आप ले सकते हो। बाकी मैं रिकमेंड करूँगा कि ऑफलाइन ही लो जाके, टेस्ट करके लो जाके, दुकान से लो, क्योंकि वहाँ पे और भी कम आपको प्राइस मिल जाते हैं ऑनलाइन के कंपेयर में। मैंने कई बार फेस किया है इन चीज़ों को लेके। कंप्यूटर पार्ट्स ऑफलाइन अगर आप लेने जाते हो कोई भी चीज़, तो आपको वो सस्ता पड़ता है और ऑनलाइन के कंपेयर में तो बिल्कुल सस्ता पड़ता है। तो एक बार ज़रूर से देख लेना। मैं तीन चार वेबसाइट का लिंक नीचे दे दूंगा, तो आप देख सकते हो उसके फीचर्स, उसका स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो आज के इस वीडियो में यहीं तक रहने तक। अगर वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.